नमस्कार दोस्तों, आज के हमारे खास मेहमान हैं Painter, Printmaker और installation artist Vinay Sharma ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में। सबसे पहले सर, मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपका जन्म कहाँ हुआ और आपका बचपन कहाँ गुजरा।
मेरा जन्म लालसोट कस्बा, लगभग बीस पच्चीस हज़ार की आबादी थी उस समय, और उसके पास में ही ननिहाल था। तो जन्म तो मेरा लालसोट में हुआ, पर बचपन मेरा ननिहाल में ज़्यादा बीता। तो मुझे बचपन की जो पहली मेरी स्मृति में है, लालसोट से संवासा मेरे ननिहाल तक जाने का रास्ता नाना जी के साथ जाता था साइकिल पे, पगडंडियों के बीच में होकर बड़ा खूबसूरत नज़ारा हुआ करता था, मुझे अभी भी मेरी स्मृति में है। और उन पगडंडियों के दोनों तरफ खेत, मूंगफली के खेत, बीच बीच में मतीरे और भी कई चीज़ें ऐसी दिखती थी, मैं उनकी ओर आकर्षित होता था। छोटा था, बना तो सकता नहीं था, पर स्मृतियों में ज़रूर वो मेरे रहता था। और गांव में जाकर मैं कोशिश करता था कैसे भी उनको मैं ड्रॉ करूं। पर हाँ, एक चीज़ थी, मेरे नाना जी बहुत प्रकांड विद्वान थे, ज्योतिषी थे, तो उनके पास बहुत लोग पूछने आया करते थे, जन्म पत्रियाँ दिखाने आया करते थे, और नाना जी खुद भी जन्म पत्रियाँ बनाते थे। स्कूल उस समय नहीं जाता था, मैं समझता हूँ करीब पाँच एक साल, पाँच या छः पाँच साल का रहा होऊंगा। जन्म पत्रियों में जिस तरह से वो रंग भरते थे और वो रंग बनाते थे, खुद फूल तोड़ के लाते थे, उन फूलों से रंग बनाते थे, तो वो सारी चीज़ें मैं ऑब्ज़र्व किया करता था, मैं देखा करता था। तो मुझे लगता है कि वहीं से कला के प्रति जो मेरी एक जिज्ञासा या कला के प्रति मेरा एक लगाव है, वो वहाँ से शुरू हुआ। और धीरे धीरे कब कला में बदल गया, व्यावसायिक कला में बदल गया, मुझे पता ही नहीं लगा। लेकिन मैं बचपन की कुछ घटनाएं बताता हूँ। पहले जब छोटे थे, स्कूल जाने से पहले बालवाड़ी या इस तरह का कुछ हुआ नहीं करता था गांव में, और पंडित जी के यहाँ जाया करते थे। मतलब पंडित जी के यहाँ आपको प्रारंभिक शिक्षा जो कह ख गए या गिनती होती थी, वो वहाँ आपको सिखाई जाती थी।
और पढ़ने का तरीका भी एक अलग ही था, बड़े लयात्मक तरीके से वो गा गा के हमको बारहखड़ी और कक्का और ये सारा सिखाया करते थे। तो बड़ी रोचक, बड़ा रोचक लगता था। हालांकि बच्चे थे, पंडित जी के जाने में भी थोड़ा सा भय और डर लगता था, क्योंकि डांट फटकार वहाँ उस समय भी अच्छी खासी होती थी, अभी तो खैर कुछ नहीं है। उस समय तो सीधे आपके चांटा पड़ता था <laughs> ज़रा सा भी कुछ गलती हो जाए तो। उन परिस्थितियों में जब मैं पंडित जी के जाता था तो हमको तख्ती तैयार करनी होती थी, लकड़ी की तख्ती, उस पर काजल लगा के और शीश बोतल जो होती थी उसके पीछे के हिस्से से उसको हम रब करते थे, जिससे उसमें चमक आ जाती थी, और फिर खड़िया से कलम से कै ख ग लिखना। तो वहाँ से मेरी जो पहला अक्षर, पहली रेखा की जो शुरुआत हुई, उन पंडित जी के यहाँ से मेरी शुरुआत हुई। और वहीं से मैं, मेरे कर्व, मेरे गोले, मेरी जो आकृतियाँ बनना है वो वहीं से शुरू हुई।
तो सर, आपका कला के प्रति रुझान किस एज में शुरू हुआ और कब और कैसे इसमें इंटरेस्ट डेवलप हुआ आपका?
ये सन उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर की बात रही होगी। लालसोट में एक सरकारी स्कूल, चोरवाड़ा की हवेली आ, कहते थे, हवेली थी पुरानी, एक बहुत पुरानी हवेली, करीब 300-400 साल पुरानी हवेली होगी। उस हवेली में प्राथमिक स्कूल चला करता था, वहाँ मुझे भर्ती करा दिया। तो देखो आपका भाग्य, <laughs> उस स्कूल में भी चारों तरफ चित्र बने हुए थे और उन चित्रों को मैं सुबह जब प्रार्थना होती उससे पहले मैं जाकर उनको देखा करता था। उनकी ओर एक अजीब सा मेरा लगाव था उन रेखाओं की ओर। गोखे गोखे होते थे, गोखों पे बैठ जाता और गोखों के ऊपर वो चित्र बने होते, तो बड़े रोचक और बड़े सुंदर लगते थे। तो कहीं न कहीं आर्ट, कला के प्रति जो मेरा आकर्षण रहा वो बचपन से, आ, मैं कह सकता हूँ बचपन से ही था।
तो सर, छोटे से गांव से निकल के फिर वो Jaipur तक का सफ़र और फिर उस सफ़र के बाद इस मुकाम तक पहुंचने में आपको क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ा?
पिताजी का ट्रांसफ़र Jaipur हो गया। वो सरकारी स्कूल में पढ़ाते थे, अध्यापक थर्ड ग्रेड टीचर थे, तो उनका ट्रांसफ़र Jaipur हो गया। तो हम सब लोगों को भी फिर Jaipur आना पड़ा। ये बहत्तर की बात है। और यहाँ आकर एक सरकारी स्कूल में मुझे दाखिला दिला दिया, चौकड़ी तोपखाना शहर में। स्कूल बड़ा अजीब सा था, वहाँ मुझे बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं हुआ उस स्कूल में, क्योंकि गांव से Jaipur आया, हिंदी बोलना आता नहीं था, गांव की भाषा बोलते थे और यहाँ जयपुर में लोग बाग हिंदी में बोलते थे, तो वो जैसा उस समय होता था कि अरे ये तो गांव से आया है, ऐसी वो है। तो अजीब सी एक निराशा सी इस बाल मन में एक पैदा हो गई। वहाँ के अध्यापक भी थोड़े अजीब से थे। मैंने पिताजी से एक दिन कहा कि ये तो सब पता नहीं स्मोक करते हैं, बीड़ी पीते हैं, मुझे तो अच्छा नहीं लगता। तो पिताजी ने मेरा वहाँ से उस स्कूल से उठाकर एक प्राइवेट स्कूल आदर्श नवीन बाल विद्यालय भिंडों के रास्ते में था, वहाँ मेरा एडमिशन करा दिया। अब उस समय क्या पहली दूसरी में अंग्रेजी ए बी सी डी नहीं चला करती थी, छठी से ए बी सी डी चलती थी। पर चूँकि प्राइवेट स्कूल था जयपुर में, तो वहाँ पहले से ही अंग्रेजी चलती थी। मैं अंग्रेजी का ए बी सी डी भी नहीं जानता था। और ये बात तीसरी क्लास चौथी क्लास की है। अब चौथी क्लास में अंग्रेजी को कवर करना, जहाँ आप ए बी सी डी भी नहीं जानते और वहाँ किताब भी आपकी अंग्रेजी में हो, तो मैं एकदम घबरा गया। मैंने कहा ये तो मामला <laughs> बैठेगा नहीं। पर पता नहीं ईश्वर की थोड़ी सी कृपा थी और थोड़ी बेसिक इंटेलिजेंस ही रही होगी, तो मैंने उसको जल्दी ही पकड़ लिया। और चौथी में तो मैं पास हो गया, पांचवी में मेरी फर्स्ट पोजीशन आई उस आदर्श नवीन बाल विद्यालय में। तब मुझे लगा कि ऐसा कुछ नहीं है, गांव से आके भी हम कुछ अच्छा कर सकते हैं। <laughs> जो निराशा थी वो थोड़ी सी दूर हुई। उस समय भाई साहब का एडमिशन मेडिकल कॉलेज में हो गया था। पहले घर की परिस्थिति साधारण थी जैसी उस समय हुआ करती थी, पर फिर भी हम अपने आप को कभी ऐसा नहीं महसूस करते थे कि हमारे पास किसी चीज़ की कमी है।
तो सर सेवेंटीज़ और एटीज़ में जहाँ पे कला को इतना तवज्जो नहीं दिया जाता था, तो फिर एक मेन स्ट्रीम से हटके आपने कला को कैसे अपनाया, मतलब अपने पेरेंट्स को कैसे कन्विंस किया आपने?
उस समय का जो दौर था, सामाजिक जो दौर था, उसमें यह था कि लड़का या तो डॉक्टर बने या इंजीनियर बने, तब तो वो होशियार है। महावीर स्कूल में दाखिला हो गया, इसका मतलब लड़का होशियार है तो उसको मैथमेटिक्स दिलाओ। बायोलॉजी वहाँ थी नहीं महावीर स्कूल में, तो मुझे मैथमेटिक्स दिला दी। छठी सातवीं आठवीं तो खैर मैं अच्छे डिवीज़न से पास होता गया। नवीं में जब साइंस मैथमेटिक्स दिलाई, उसमें मेरा रुख, मेरा रुझान कम था। नौवीं मैंने पास कर ली, दसवीं भी मैंने पास कर ली, पर ग्यारहवीं में जाते जाते मैंने मना कर दिया। मैंने कहा मैं कला में जाना चाहता हूँ, आर्ट में जाना चाहता हूँ। परिवार को थोड़ा सा अजीब भी लगा, क्योंकि उन्होंने सोचा कि लड़का <laughs> गया हाथ से, आर्ट का मतलब तो समाज में कोई इज्जत नहीं कला की, और वो भी पेंटिंग। उस समय बिल्कुल इसको दोयम दर्जे की शिक्षा मानते थे, पर स्वीकार कर लिया।
नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर।
जब मेरा प्रेशर, प्रेशर क्या मतलब, मैंने कहा कि भाई मेरी तो बस की बात नहीं है, मैं इसमें आगे नहीं चल सकता। तो उन्होंने कहा नहीं ठीक है तुम, और मैंने स्कूल ऑफ आर्ट्स में दाखिला ले लिया। स्कूल ऑफ आर्ट्स में भी एक अजीब सी स्थिति हुई। जब फर्स्ट ईयर फाउंडेशन में मैं गया वहाँ, वहाँ बच्चों को देखा, क्योंकि राजस्थान में मिनिएचर आर्ट का अच्छा बोलबाला था, सब लोग जो भी आता वो मिनिएचर आर्ट करता, और मेरा कला का मायना कुछ अलग था। मैं, मैं कला को कुछ अलग दृष्टि से देखता था। मैं कला को विचारों, उस समय भी ये मानता था कला एक विचार है, आपको प्रसन्न करती है तो विचारों के माध्यम से आप प्रसन्न होते हैं, तो आप विचार प्रधान कला होनी चाहिए, कुछ रहस्य होना चाहिए, कुछ ऐसी लय होनी चाहिए जो आदमी को पकड़े। तो ये सारी चीज़ें मेरे मन में थी। वहाँ मैं देखूँ कि लोग बाग कोई हेमा मालिनी बना रहा है, कोई धर्मेंद्र बना रहा है, और उसके लगा लगा के रोज़ बोर्ड पे लगाता है। मेरी क्लास के, अम, और जो मेरे सहपाठी थे, तो मुझे फिर वहाँ से निराशा शुरू हो गई, अगर मैं गलत आ गया, अगर यही कला है तो मैं जो सोच के आया हूँ वो गलत है। पर मैंने सोचा कि मैं करूँगा तो वही जो मेरे मन में है। अ, क्लास में मैं जो भी करता, मेरी जो भी इच्छा होती और जिस रूप में मैं कला को देखता उसी रूप में मैंने उसको बनाना। मुझे महल ऐसा दिखा तो मुझे ऐसा दिखा, वो मैंने बना दिया। वो मेरी अभिव्यक्ति, मेरे अपने विचार थे। जब फाइनल आया और उस रिजल्ट में भी मेरे अच्छे नंबर आए और मैंने टॉप किया, तब मुझे लगा कि वास्तव में कला का अर्थ वही है कि आप अपनी अभिव्यक्ति को, अपने विचारों को अपने ढंग से कैसे प्रस्तुत करते हो, कैसे लोगों के सामने लाते हो।
सर, आपकी शख्सियत का एक और पहलू भी है कि लोग आपको Paper Man के नाम से भी जानते हैं, तो उसके बारे में कुछ बताइए।
अपनी भारतीय संस्कृति को ओढ़कर मैं दुनिया के सामने घूमता हूँ, चलता हूँ, उनको बताता हूँ, देखो ये हमारा रिदमिक, ये हमारा लयात्मक पास्ट था, ये हमारा अतीत था, कितनी खूबसूरत रेखाएं इन पन्नों पर, करीब सौ डेढ़ सौ साल पुराने पन्ने जिनकी ड्रेस पहनकर लोगों के बीच में जाता हूँ तो वो जिज्ञासा से पूछते भी हैं कि ये क्या है। मैं बताता हूँ कि ये भारतीय जो संस्कृति है उसका एक विचार है और उसको ओढ़ कर मैं आप सब लोगों के सामने आया हूँ। तो इससे लोगों को पता भी लगता है कि हमारा कितना, हमारा जो अतीत था वो कितना खूबसूरत, कितना रोमानी था। आ, अतीत को वर्तमान के साथ कैसे जोड़ूं, दोनों में मेल कैसे हो। दो संस्कृतियां, एक संस्कृति, मैं तो ये कहूँगा ये दोनों अलग-अलग धाराएं हो गई। एक वो धारा जो सन नब्बे से पहले या पिचासी से पहले की थी, और एक नब्बे के बाद में जो परिवर्तन आने शुरू हुए हमारे देश में, जब ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण जब हुआ, आपस में आदान प्रदान हुई, चीज़ें सब एक जैसी होने लगी पूरे विश्व में, उस समय भारतीय जो अतीत था उसकी खूबसूरती को दर्शाने का मैंने एक बीड़ा उठाने का प्रयास किया है, और इसीलिए उसी का ये एक रूप है, एक छोटा सा रूप है, लोगों को मैं दिखाऊं। यहाँ आते हैं, विदेशी आते हैं, काफ़ी लोग आते हैं बाहर से, रिसर्च करते हैं, चीज़ों को देखते हैं, पूछते भी हैं। तो यही तो हमारा काम है।
सर, एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपका शायद तीसरा पहलू भी है, आपके Antiques के कलेक्शन से मैं बहुत ज़्यादा हमेशा से फैसिनेट रहा हूँ और बस मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो आपका इतना ज़बरदस्त Antiques का कलेक्शन है, इसकी शुरुआत कैसे हुई? मतलब आप किस एज में आपको लगता है कि ये शुरुआत हुई होगी?
हाँ, ये, ये मैं इसका भी मैं बताऊं आपको, बचपन में ही, मतलब ये भी शुरू से ही एक अजीब सी मेरी रुचि रही। आ, जब छोटा था मैं हर ऑब्जेक्ट को उस ऑब्जेक्ट की उपयोगिता के हिसाब से नहीं देखा करता था। मैं उसमें जो कलात्मक उसके जो रूप होते थे ना, जैसे गिलास है, अब गिलास में जो नक्काशी, उस समय हर गिलास में कहीं न कहीं आपको कोई न कोई नक्काशी, कोई न कोई इस तरह की डिज़ाइन होती थी जो आपको आकर्षित करती थी। आप ढूंगले देखो, गांव में जो ढूंगले बनते थे वो बड़े रिदमिक होते थे, बहुत ही लयात्मक ढूंगले जो बर्तन होते थे पेपर मैसी के बनाते थे, तो उसकी प्रक्रिया मैं उसी समय जानने की कोशिश करता था। नानी बनाया करती थी तो मैं उनको देखता रहता था। ऐसे ही मैं कहीं भी जाता, जैसे चाकले या गाड़ी सगड़ में देखता, या पुरानी जो भी चीज़ें थी, ये जो भी कोई पुरानी चीज़, मैं उसमें लयात्मकता देखता था कि इसमें कहाँ से कौन सी ऐसी चीज़ है जो आर्टिस्टिक है, जो मुझे वो करती थी। मैं रेडियो की बात बताऊं आपको, छोटा ही रहा हूँगा, जब खलियानों में सोते थे गांव में, खलियान गर्मियों में हम खलियानों में सोते थे, और कहीं दूर से ऐसी आवाज़ आती थी, मीठी मधुर आवाज़, तो मुझे ये लगता था कि मैं उसके पास चला जाऊं।
पर चूँकि उस समय की परिस्थितियाँ थी, हमारे पास रेडियो और ये इस तरह की चीज़ें थी नहीं, तो मन में एक जिज्ञासा थी, अगर मेरे पास रेडियो होना चाहिए, मेरे पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो ऐसे करते करते कोई ऐसी चीज़ मुझे मिल जाती तो उसको लाके मैं लाल सोट मेरे गांव में कहीं भी कोने में लाके डाल देता था। पुरानी कई चीज़ें हैं ऐसी जिनको मैंने बचपन में इकट्ठी करके गांव के एक वो मेरे एक बुखारी जैसी थी, उस बुखारी में लाके डाल दिया। मुझे पता नहीं था कि इनका क्या होगा, मुझे ये नहीं, नहीं था कि इसका कोई मैं कोई संग्रह करूंगा या इसका कुछ होगा, बस उनको लाके मेरा एक लगाव था उनसे, तो मैं डालता गया। ऐसे होते होते ये सारी चीज़ें हो गई।
सर, ये जो आप अतीत राग स्टूडियो, इसमें कलेक्शन के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं? मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पे पूरा का पूरा आपने एक स्टूडियो सेटअप किया हुआ है।
पहला रेडियो तो मेरा seventy nine, seventy nine, seventy eight, seventy नहीं, इससे भी पहले मौसी जी के यहाँ से लेके आया था, मुझे अच्छी तरह याद है। वो बहुत खूबसूरत रेडियो था छोटा, और मौसा जी को शादी में मिला होगा उस समय <laughs> ननिहाल से, तो वो रेडियो मैं रेडियो में लेके आया। उस समय मुझे कमेंट्री सुनने का बड़ा शौक था। हर चीज़ मैं ऐसे ही नहीं लेता हूँ, हर चीज़ का कोई इतिहास होता है, हर चीज़ तपी हुई चीज़ है, ये अपनी दास्तान सुनाती है, ये मुझे जीवंत लगती है। जितनी भी चीज़ें मैं लगता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि ये सब जिंदा चीज़ें हैं, ये मुझसे बात करेंगी। और उनको लाके मैं कम से कम दो चार दिन तक जब तक उनके साथ बैठ नहीं लेता हूँ, उनसे अपना आत्मसात नहीं कर लेता हूँ, उनसे मेरा जुड़ाव नहीं हो जाता है जब तक मैं उसको कहीं रखता नहीं हूँ। वो ला कर यहाँ बीच में मैं कहीं भी रख देता हूँ और फिर उसके साथ रोज़ संवाद होता रह, होता रहता है। और जब मुझे पता लग जाता है कि इसने जीवन को, इसने मनुष्य को इतना बड़ा योगदान दिया है, तो क्यों नहीं मैं भी उसका सम्मान करूं और एक अच्छी जो उसका स्थान है उस स्थान पे उसको रखूं।
सर, अभी Antiques के कलेक्शन में आपके पास क्या-क्या चीज़ें हैं?
स्याही की दवातें हैं मेरे पास, साढ़े तीन सौ चार सौ दवातें हैं पीतल की उस समय की, वो तो करीब सौ डेढ़ सौ दो सौ साल पुरानी भी हो सकती है उनमें कुछ दवातें, क्योंकि टाइम पीरियड का मुझे अंदाज़ा है नहीं उसमें। वो तो स्टाम्प पेपर है मेरे पास करीब तीन हज़ार Jaipur स्टेट के, तो वो ऐसे रेयर हैं, हर साल का एक एक स्टाम्प पेपर, मतलब आप हर साल की कैलीग्राफी लिखावट सौ साल तक आप देख सकते हैं किस तरह से हर साल परिवर्तन हुआ। ग्रामोफोन भी लगभग पंद्रह बीस होंगे, कुछ तो ये हैं जो ओपन, उसमें कुछ बंद पेटी में जो आते थे वो हैं, तो इस तरह करके दस पंद्रह, ये भी करीब तीस पैंतीस, इससे पुराना भी हो सकता है। कैमरा मेरे पास सबसे पुराना अठारह सौ सत्तर का है, पिन होल कैमरे हुआ करते थे। कैमरे काफ़ी हैं, करीब सौ एक कैमरे हैं मेरे पास।
सर, युवा पीढ़ी को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं उनसे केवल आग्रह करता हूँ कि हमारे अतीत को नहीं भूलें, हमारे उस समय को नहीं भूलें, हमारे उन पूर्वजों को नहीं भूलें जिन्होंने इतनी खूबसूरत संस्कृति हमारे लिए बना के छोड़ी है। हमारा काम केवल उसको संरक्षित और ठीक ठाक रखने का है। अगर हम वो भी नहीं कर सकते तो फिर हमारा क्या औचित्य होगा।